Everyone, welcome to the channel. आज के वीडियो में बात करने वाले हैं एक और नई जॉब अपडेट के बारे में, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना क्योंकि इस वीडियो में हर एक चीज़ के बारे में डिटेल में डिस्कस करने वाला हूं, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखना। और हाँ, अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि आप में से बहुत ऐसे लोग हैं जो वीडियो देखते हैं पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना। एनीवेज, अपडेट की बात करते हैं तो यहाँ पे जो अपडेट रहने वाली है वो डीआरडीओ में रहने वाली है। आप देख सकते हो इसकी सब्सिडरी है जीटीआरई, उसमें रहने वाली है। तो इसका जो फुल फॉर्म होता है वो गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट, इसका फुल फॉर्म होता है, जो कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ये कंपनी रहने वाली है। Government of India, ministry of defence research and development की ये कंपनी है, जैसे आप जानते ही हो डीआरडीओ को। तो यहाँ पे आपको कुछ पोस्ट देखने को मिलेंगी, जिस पोस्ट का नाम है जूनियर जूनियर रिसर्च फेलोशिप। तो इसमें आपको पोस्ट देखने को मिलेगी। बाकी यहाँ पे क्वालिफिकेशन वगैरह सब कुछ दे रखा है, तो मैं एक एक करके आपको डिटेल में यहाँ पे बता रहा हूँ, तो आप वीडियो में अंत तक बने रहें। यहाँ पे आप देख सकते हो पोस्ट का नाम है junior research fellow J J R F and then कौन कौन से यहाँ ब्रांचेज अप्लाई कर सकते हैं, तो mechanical, aeronautical, aerospace engineering, electronics, electronics and communication, electronics and instrumentation, बाकी इसके जो इक्विवेलेंट हैं वो भी यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। देन यहाँ पे computer science, computer engineering, information technology, information science and data science और जो इसके इक्विवेलेंट ब्रांचेज हैं वो यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एंड then यहाँ पे देख सकते हो कि यहाँ पे डिग्री चाहिए, इंजीनियरिंग चाहिए, बी बी टेक आपके होने चाहिए, रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट से फर्स्ट डिवीज़न आपका होना चाहिए। और हाँ, यहाँ पे आपके गेट स्कोर नेसेसरी है, गेट स्कोर यहाँ पे मांगा गया है, या फिर अगर आपने एम ई एम टेक किया है तो आप अप्लाई कर सकते हो। एम ई एम टेक वालों के लिए कोई गेट का नीड नहीं है और यहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न चाहिए। और यहाँ पे आपका जो गेट का स्कोर होगा वो लास्ट थ्री ईयर का होना चाहिए, 2022, 2023 एंड 2024, जो कि एक्सेप्टेबल यहाँ पे रहेगा। यहाँ पे बात करें एज की, तो आपकी मैक्सिमम एज 28 रखी गई है और यहाँ पे आपको रिलैक्सेशन मिल जाएगा। अगर आप ए सी एस टी हो तो फाइव ईयर का एंड then O B C हो तो थ्री ईयर का यहाँ पे एज रिलैक्सेशन आपको मिल जाएगा। बाकी यहाँ पे स्टाइपेंड की बात करें तो यहाँ पे आपको स्टाइपेंड देखने को मिल जाएगा twenty seven thousand and फोर्टी टू थाउजेंड यहाँ पे पर मंथ, बाकी यहाँ पे ऐड हो जाएंगे कुछ। तो यहाँ पे जो रिसर्च फेलोशिप की वैकेंसीज होती हैं वो थ्री इयर्स की होती हैं, यानी कि ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ही होती है। तो ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिस आपका जॉब रहने वाला है, जहाँ पे आपको थ्री ईयर का यहाँ पे आपका जॉब रहने वाला है। बाकी ये एक्सटेंड हो सकता है, यहाँ पे बताया गया है कि ये एक्सटेंड हो सकता है। बाकी इस पे और अलाउंसेस और ऐड होके आपको यहाँ पे बयालीस से पचास हज़ार के करीब आपको यहाँ पे सैलरी देखने को मिल जाएगी। यहाँ पे डेट की बात करें तो डेट आपका एप्लीकेशन डेट है जो वो यहाँ पे अप्लाई होना स्टार्ट हो गया है और जो लास्ट डेट है थर्टी फर्स्ट जुलाई रहने वाला है। तो ज़्यादा टाइम नहीं है, आप जल्दी से जल्दी अगर आपको अप्लाई करना है तो अप्लाई कर लेना। आपको अप्लाई कैसे करना रहेगा तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। यहाँ पे आप देख सकते हो लिंक है, इसको मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहाँ से आप जाके अप्लाई कर लोगे, कर लेना। बाकी मैं ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक भी दे दूंगा जहाँ से आप एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हो। मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ कि आपको कहाँ से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड करना है Official Website पे, तो वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। तो अभी मैं डीआरडीओ के Official Website पे हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो ये एडवर्टाइजमेंट है। थोड़ा सा नीचे स्क्रॉल करना पड़ेगा तब आपको यहाँ पे एडवर्टाइजमेंट दे, देखने को मिलेगा, एडवर्टाइजमेंट नंबर। एंड then आप यहाँ से एडवर्टाइजमेंट का लिंक डाउनलोड कर सकते हो और यहाँ से अप्लाई कर सकते हो। तो यहाँ मैं आपको ऊपर दिखा देता हूँ, ये डीआरडीओ की ऑफिशियल वेबसाइट है। एंड then आपको नीचे स्क्रॉल करके जाना पड़ेगा, तो वहाँ पे आपको एडवर्टाइजमेंट नंबर एंड then वहाँ से आपको अप्लाई करने का लिंक मिल जाएगा। तो यहाँ पे आप आओगे तो यहाँ पे आपको आप यहाँ पे देख सकते हो कि जूनियर रिसर्च फेलोशिप का यहाँ पे दिया रहेगा। एंड then यहाँ से आप अप्लाई भी कर सकते हो और एडवर्टाइजमेंट भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म लिंक पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे एप्लीकेशन फॉर्म आपका खुल के आ जाएगा, जहाँ से आप अप्लाई आराम से कर सकते हो। एंड then same वैसे ही एडवर्टाइजमेंट एडवर्टाइजमेंट अगर डाउनलोड करना है तो फिर से उसी वहीं आना है। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे आना है एंड then वहाँ से आप एडवर्टाइजमेंट भी डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ से आप एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर सकते हो। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पे मैंने पहले से एडवर्टाइजमेंट डाउनलोड कर रखा है, बस आपको क्लिक करना है, डाउनलोड करना है एंड then ये डाउनलोड हो जाएगा। तो आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, साथ में जो बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर देना, एक लाइक जरूर से कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना इस वीडियो को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।